हेलो एवरीवन, subscribe कीजिए kitchen Hub को और बेल आइकन को दबाइए मेरे लेटेस्ट video सबसे पहले पाने के लिए। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ cheese ball. ये होता है बनाने में बहुत आसान और खाने में लाजवाब। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है तीन मीडियम साइज़ के बॉयल आलू, जिसको मैंने ग्रेटर से ग्रेट कर लिया था, यानी कद्दूकस कर लिया था। और इसमें मैं डाल रही हूँ दो टीस्पून बारीक कटा हुआ प्याज। ज़्यादा प्याज का इस्तेमाल नहीं करना है, बस दो टीस्पून। अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो टीस्पून बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च, इसको भी मैंने डाल दिया। अब मैं डाल रही हूँ बस आधा चम्मच से भी कम बारीक कटा हुआ लहसुन है ये। तो अब मैं डालती हूँ यहाँ पे cheese. cheese को मैंने ग्रेट कर लिया है। ये नब्बे ग्राम cheese है। ये कोई mozzarella cheese नहीं है, ये प्रोसेस cheese है। जो cheese था मेरे पास उसी का इस्तेमाल किया है। आपके पास जो cheese हो उसका इस्तेमाल कीजिए। अब इसमें जाएगा स्वाद अनुसार नमक। नमक बिल्कुल ज़्यादा नहीं करना है। अब इसमें मैं डालती हूँ आधी छोटी चम्मच चिली फ्लेक्स। अब इसमें मैं डालती हूँ थोड़ी सी ओरिगेनो, ज़्यादा नहीं, बस थोड़ी सी। अब इसको हमको मिक्स कर लेना है, अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो मैं आपको मिक्स करके दिखाती हूँ। तो यहाँ पे हो गया हमारा मिक्स। अब इसको मैं पाँच मिनट के लिए फ्रिज में रख दूँगी, थोड़ा हार्ड हो जाए। अब यहाँ पे मैंने लिया है तीन ब्रेड का स्लाइस। इसे मुझे ब्रेड क्रम बनाना है, इसीलिए मैं मिक्सी के जार में डाल रही हूँ। तो ब्रेड क्रम बनाकर आपको दिखाती हूँ। तो ब्रेड क्रम हमारा रेडी है। अब मैं इसे एक पैन में थोड़ा सा ड्राई कर लेती हूँ, क्योंकि ये फ्रेश ब्रेड था तो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट था, तो मैंने एक मिनट के लिए बस इसे ड्राई किया है। ये हो गया। अब मैं इसे ठंडा कर लूँगी। तो यहाँ पे मैंने लिया है सौ ग्राम मैदा, इसमें दो पिंच मैंने नमक डाला है और इससे मुझे एक गाढ़ा सा घोल तैयार करना है। एक ही बार में ज़्यादा पानी नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके डालना है।
तो यहाँ पर मेरा घोल बिल्कुल रेडी है। आप देख सकते हैं ये कितना गाढ़ा है। ये इतना गाढ़ा है कि चम्मच पर एक लेयर चढ़ गई है, आप चेक कर सकते हैं। और तब तक हमारा पाँच मिनट हो भी गया है तो मैंने फ्रिज से निकाल लिया है अपने मिक्सचर को। अब इसका मैं बनाऊंगी छोटा छोटा बॉल। चौदह से पंद्रह बॉल इसमें बन गए थे। बस अब इसे हाथों की मदद से बॉल बनाने हैं। तो यहाँ पे बॉल बन गया और मैं इसे डाल रही हूँ डायरेक्ट ब्रेड क्रम में। ऐसे ही सारे बॉल बनाकर ब्रेड क्रम में डायरेक्ट ले लेना है। ये बनाने में बहुत आसान है और खाने में तो इतना लाजवाब है कि मेरे बच्चों को तो बहुत पसंद है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और जब तक हमारा बॉल तैयार होता है, video को लाइक कर दीजिए, channel को subscribe कर दीजिए और आप इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो मैं यहाँ पे फटाफट से सारा बॉल बना लेती हूँ। तो मेरा सारा बॉल बन के रेडी है। मैं इसे एक बड़े प्लेट में ट्रांसफ़र कर ले रही हूँ क्योंकि जिसमें मैंने लिया है वो बहुत छोटा है। तो मैं फटाफट से इसमें ट्रांसफ़र कर ले रही हूँ। और जो ब्रेड क्रम है मैं इसके ऊपर ही डाल दे रही हूँ क्योंकि इसको इसमें कोट करना है। तो मैं फटाफट से इसको कोट कर लेती हूँ। इसको हल्के हल्के हाथ से गोल करते हुए, घुमाते हुए इसे कोट करना है। ज़्यादा प्रेशर बिल्कुल नहीं देना है, बस हल्के हल्के हाथ से। आप देख सकते हैं मैं कितना हल्का हाथ से कर रही हूँ। तो यहाँ पे सारा रेडी हो चुका है। अब मैं इसको मैदा का जो मैंने पेस्ट बनाया है, घोल बनाया है, उसमें डिप करती हूँ और डिप करके वापस ब्रेड क्रम में डालना है। ऐसे ही सारे बॉल्स को डिप करके ब्रेड क्रम में डालना है। अगर आपके घर में कोई मेहमान आने वाला है तो आप इसका प्रिपरेशन पहले से ही करके रख सकते हैं। आप इसका सारा प्रिपरेशन पहले कर लीजिए और फ्रिज में रख दीजिए और जब मेहमान आए तो बस निकालिए, पाँच मिनट बाहर छोड़िए, उसके बाद से फटाफट से आप इसे फ्राई कर सकते हैं। तो देखिए, मैं दूसरा लेयर चढ़ा रही हूँ ब्रेड क्रम का। इसे बहुत हल्के हल्के हाथों से दबाते हुए इसे गोल करना है।
तो यहाँ पे मैं जल्दी जल्दी सब कर ले रही हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ पे हमारा सारा बॉल रेडी है और मैंने इसे फ्रिज में रख दिया है पाँच मिनट के लिए। तो पाँच मिनट मेरा हो चुका है तो मैंने फटाफट से इसे बाहर निकाल दिया था और तेल को मैंने गरम किया है मीडियम हीट पर, हाई फ्लेम पे नहीं करना है क्योंकि हाई फ्लेम पे होगा तो ये ऊपर से जल जाएगा और लो फ्लेम पे होगा तो ये बहुत ज़्यादा तेल पी लेगा, इसीलिए इसे मीडियम हीट करना है और इसे बल, बड़े ही हल्के हल्के हाथों से टर्न करना है ताकि ये टूटे नहीं। तो इसे फ्राई कर लेते हैं। दो से तीन मिनट में ये बहुत अच्छे से फ्राई होने लगता है। तो देखिए कलर बहुत अच्छा आ चुका है और इसमें से अब cheese भी बाहर आने लगा है। मैं दिखा देती हूँ आपको। दो से तीन मिनट बाद इसमें चट चट की आवाज़ें आने लगती हैं, जिससे पता चलता है कि cheese हमारा बाहर आने लगा है। तो आप देखिए cheese हमारा बाहर आने लगा है। बस इसी पॉइंट पे हमें इसे बाहर निकाल लेना है। ये बहुत क्रिस्पी बनता है और इतना टेस्टी होता है कि आपको लगेगा कि ये हर दूसरे दिन तो बनना ही चाहिए। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और आप comment करके बताइएगा कि आपको ये recipe कैसी लगी। तो फटाफट से मैं सारे cheese ball को फ्राई कर लेती हूँ। मैंने कुछ बॉल्स बचा लिए थे क्योंकि उसकी ज़रूरत अभी मुझे नहीं थी, मैं उसे बाद में फ्राई कर लूँगी। ये कितना अच्छा आवाज़ कर रहा था, कितना ऊपर से क्रंची और अंदर से देखिए कितना क्रीमी और चीज़ी बना है। क्योंकि ये mozzarella cheese नहीं है इसीलिए इसमें खिंचाव नहीं होता है, लेकिन टेस्ट एकदम लाजवाब होता है। मिलते हैं एक नए video में। अल्लाह हाफिज़।